दोस्तों नमस्कार, the facts monster YouTube channel में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं हाथियों के बारे में कुछ रोचक जानकारी। हाथी एक सीधा साधा शाकाहारी जानवर है। आमतौर पर हाथियों का आहार विभिन्न प्रकार के पौधे, पत्ते, फल आदि हैं। हाथी एक बुद्धिमान जानवर है जो आपकी नकल कर बहुत सी चीज़ें सीख जाते हैं। सर्कस में हाथियों द्वारा विभिन्न प्रकार के खेल व करतब दिखाए जाते हैं। संपूर्ण प्राणी जगत में सबसे ज़्यादा विकसित दिमाग हाथियों का होता है। उनके मस्तिष्क का वजन चार से छः किलोग्राम तक होता है, जो इंसानों के मस्तिष्क की तुलना में तीन या चार गुना बड़ा होता है। संपूर्ण विश्व में हाथियों की दो प्रजातियां पाई जाती हैं, एशियाई हाथी तथा अफ्रीकी हाथी। हाथियों की तीसरी प्रजाति मैमथ लुप्त हो चुकी है। एक हाथी का औसत जीवन काल लगभग 50 से 70 वर्ष होता है। अफ्रीकन हाथी पृथ्वी पर रहने वाला सबसे विशालकाय स्तनपायी प्राणी है। एक अफ्रीकी हाथी का वजन लगभग 6000 किलोग्राम और ऊंचाई 3.2 मीटर तक होती है। वहीं एशियाई हाथी का वजन लगभग 4000 किलोग्राम और ऊंचाई 2.7 मीटर तक होती है। विश्व का अब तक का सबसे बूढ़ा हाथी एशियाई हाथी लिनवांग था, जिसकी मृत्यु फरवरी 2003 में ताइवान के एक चिड़ियाघर में छियासी साल की उम्र में हुई थी। इतिहास में सबसे छोटे हाथी यूनान के क्रीट द्वीप में पाए जाते थे, जो गाय के बछड़े या सुअर के आकार के होते थे। मादा हाथी सामाजिक होते हैं तथा वह अपने संबंधियों के साथ समूह में रहती हैं। वहीं नर हाथी सामान्यतः अकेले रहते हैं। तेरह से चौदह साल का परिपक्व होने पर वह समूह छोड़ देता है, लेकिन कभी-कभी नर हाथी भी मिलकर एक छोटा समूह बनाते हैं। हाथी खाने के शौकीन होते हैं और प्रतिदिन लगभग 16 घंटे भोजन करने में बिताते हैं। इस दौरान वे 600 पाउंड तक आहार ग्रहण कर लेते हैं। डॉल्फिन, बंदर, एप्स की तरह हाथी भी खुद को दर्पण में पहचान सकते हैं। एक अध्ययन से पता चला है कि वे मनुष्य की आवाज़ सुनकर उनके लिंग और उम्र में अंतर जान सकते हैं। मादा हाथी का गर्भकाल 22 माह का होता है, जो कि समस्त स्तनधारियों में सबसे लंबा समय होता है। मादा हाथिनी लगभग 50 वर्ष की आयु तक प्रजनन कर सकती है। वह दो से चार साल में बच्चा पैदा कर सकती है। जन्म के समय नवजात हाथी का वजन 90 से 121 केजी तक और लंबाई लगभग एक मीटर होती है। भारी वजन के बावजूद नवजात हाथी जन्म के कुछ समय बाद ही खड़ा हो जाता है।
नवजात हाथी पूर्णतः अंधे होते हैं। वे चलने फिरने के लिए अपनी माता या समूह की अन्य मादा हाथियों पर निर्भर होते हैं या सूंड द्वारा टटोल कर चलते हैं। शारीरिक विकास के साथ हाथी के बच्चों के बालों की वृद्धि भी कम होत, होती जाती है। हाथी के शरीर के बाल अफ्रीका और एशिया के गर्म मौसम में उनके शरीर को ठंडा करने में सहायक होते हैं। हाथी थाईलैंड का एक राष्ट्रीय पशु है। प्रतिवर्ष 22 सितंबर को एलिफेंट अप्रिसिएशन डे मनाया जाता है। अपनी त्वचा को सूर्य के पराबैंगनी प्रकाश और कीड़ों से बचाने के लिए हाथी कीचड़ में लौटते हैं और अपने शरीर पर कीचड़ की परत लगा लेते हैं। हाथी कई तरह की आवाज़ें निकालते हैं। उनकी सबसे अच्छी तरह से पहचानी जाने वाली आवाज़ चिंघाड़ है, जो वे उत्तेजना, संकट या आक्रामकता के समय निकालते हैं। हाथी दांत का वजन 200 पाउंड तक और लंबाई 10 फीट तक हो सकती है। अफ्रीकी हाथियों की तुलना में एशियाई हाथियों के दांत काफ़ी छोटे होते हैं। अपनी सूंड के द्वारा सूंघने, पकड़ने, सांस लेने तथा आवाज़ निकालने का काम करते हैं। हाथियों की सूंड उनकी नाक और ऊपरी होंठों दोनों एक ही हैं। हाथी की सूंड काफ़ी बड़ी और लगभग 400 पाउंड वजन की होती है। इसके बावजूद ये काफ़ी फुर्तीली होती है तथा हाथी इससे चावल के दाने जैसी छोटी वस्तु भी उठा सकते हैं। हाथी अपनी सूंड में 2.5 गैलन तक पानी भर सकते हैं। अपनी सूंड में पानी भर के वो उस पानी को अपने मुंह में खाली कर लेते हैं। हाथियों के सूंघने की क्षमता बहुत तेज होती है। वे पानी की गंध से इतने परिचित होते हैं कि वे इसे तीन मील दूर से पहचान सकते हैं। अच्छी तरह सूंघने के लिए हाथी अपनी सूंड को लहराते रहते हैं। हाथी एकमात्र स्तनपायी है जो कूद नहीं सकता। वे इतने भारी होते हैं कि एक ही समय में जमीन से सभी चार पैरों को नहीं उठा सकते हैं। हाथी तैरने में भी सक्षम होते हैं। वे बिना आराम किए लगातार छह घंटे तक तैर सकते हैं। हाथियों को पानी बहुत पसंद है। वे पानी में गोता लगाना, तैरना और लहरों से खेलने में बहुत आनंद लेते हैं। हाथी अपने पैरों की संवेदी कोशिकाओं के जरिए भूकंपीय संकेतों को महसूस कर सकते हैं। जमीन के कंपन की आवाज़ जब इनके अग्र पैरों से होते हुए कंधे की हड्डियों और फिर मध्य कान तक पहुंचती है तो वे इन आवाज़ों को भी सुन सकते हैं। अफ्रीकी हाथियों के कान एशियाई हाथियों के कान से तीन गुना बड़े होते हैं। बड़े कान होने के बावजूद हाथी की श्रवण क्षमता कमजोर होती है। हाथी अपने कानों को बार बार हिलाते हैं। इस तरह वे अपने शरीर की गर्मी को बाहर निकालकर अपने शरीर का तापमान नियंत्रित रखते हैं।
हाथियों की दृष्टि कमजोर होती है। इनकी आंखों में पलकें होती हैं जो लगभग पाँच इंच लंबाई की हो सकती हैं। पलकों की आदर्श लंबाई आंख की कुल लंबाई का लगभग एक तिहाई होती है, जो आंखों को सूखने से रोकने में मदद करती हैं। हाथी की आंत लगभग 19 मीटर लंबी होती है। इसकी पल्स रेट काफ़ी धीमी होती है, जो लगभग 27 बीट प्रति मिनट होती है। हाथी बहुत कम नींद लेते हैं। वे खड़े खड़े सोते हैं तथा रात में लगभग पाँच घंटे ही सोते हैं। हाथियों में मनुष्यों जैसी भावनाएं होती हैं, जैसे कि किसी के जाने का दुख महसूस करना, शोक मनाना और रोना इत्यादि। वे मौत के कई साल बाद तक अपने प्रियजनों को याद करते हैं और शोक मनाते हैं। केन्या के माउंट एल्गान नेशनल पार्क में हाथियों का एक समूह भूमिगत गुफाओं से नमक खोदने के लिए अपने दांतों का उपयोग करता है। वे अपने दांतों से महसूस करते हुए रास्ता बनाते हैं और दांत से नमक तोड़कर खाते हैं। सबसे महंगे कॉफ़ी ब्रांड में शुमार ब्लैक आइवरी कॉफ़ी थाईलैंड की company Black Ivory Coffee Company Limited का प्रोडक्ट है। यह कॉफ़ी हाथियों द्वारा खाए गए अरेबिका कॉफ़ी बीन्स को उनके मल से इकट्ठा कर बनाई जाती है। हाथी अपनी सूंड से पेंट भी कर सकते हैं। फिनिक्स चिड़ियाघर में रूबी नामक हाथी द्वारा बनाई गई पेंटिंग्स की जब बिक्री की गई तो सबसे महंगी पेंटिंग पच्चीस हजार डॉलर में बिकी। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आज की जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसी तरह हम आपको रेगुलर नई नई जानकारी से अवगत कराते रहेंगे। अतः आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।